अब आते हैं credit and debit note. तो जो मैं credit and debit note तुम्हें समझाने वाला हूं, तो इस चीज को जरा ध्यान से समझो कि जो credit and debit note तुम समझने वाले हो, जो तुमने आज तक पढ़ा है वो गलत पढ़ा है। गलत पढ़ा है का मतलब क्या कि जो क्रेडिट और Debit Note के बारे में तुम आज तक समझते आए हो, ये जो क्रेडिट और Debit Note है ये वो वाला नहीं है। सर क्या मतलब? देखो हमने क्या करा है, हम चाहे चार्टर्ड अकाउंटेंट बन गए, चाहे एडवोकेट्स बन गए, चाहे अकाउंटेंट बन गए, हमने अकाउंटिंग से चीजों को सीखा है। तो अकाउंटिंग से चीजों को सीखने में हम हमने आज तक पढ़ा है कि एक सेल्स इनवॉइस होता है, ठीक है, जरा ध्यान से समझना, एक सेल्स इनवॉइस होता है, जब भी कोई सप्लायर सेल करता है सेल इनवॉइस देता है, ठीक है। एक परचेज इनवॉइस होता है, जब भी कोई परचेज करता है तो परचेज इनवॉइस होता है, ठीक है। फिर आपने क्या समझा है आज तक कि जब भी कभी सेल्स रिटर्न होती है, जब भी कभी सेल्स रिटर्न होती है तो सेल्स रिटर्न के केस में, सेल्स रिटर्न के केस में credit note इशू करता है सप्लायर। फिर तुमने यह भी समझा है कि जब भी कभी परचेज रिटर्न होती है तो परचेज रिटर्न के केस में Debit Note इशू करता है। बोलो अकाउंट्स में ऐसा ही होता है या नहीं कि मैंने कोई माल परचेज करा और मैं उसे रिटर्न कर रहा हूं तो मैं Debit Note इशू करता हूं या नहीं करता? तो ये सारी टर्मिनोलॉजी होती है अकाउंट्स में। किसमें होती है? अकाउंट्स में। लेकिन GST में ये टर्मिनोलॉजी नहीं। GST में सेल्स इनवॉइस होता है, बिल्कुल ठीक है। माल रिटर्न होता है तो सप्लायर credit note बनाता है, ये बात भी बिल्कुल ठीक है। GST में परचेज इनवॉइस होता है, ये वाली बात भी ठीक है। लेकिन जब कोई परचेज रिटर्न होती है तब Debit Note बनता है, ये वाली बात गलत है, ये वाली बात गलत है GST में। सर तो फिर परचेज Debit Note कब बनता है वो हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो पहले आपको जो गलत पढ़ना है वो छोड़ देना है कि सब ऐसा नहीं, ठीक है। अब मुद्दा आया, मुद्दा आया कि अकाउंट्स में क्या होता है टर्म, अकाउंट्स में टर्म टर्मिनोलॉजी क्या होती है। जब भी किसी पार्टी के अकाउंट को क्रेडिट करना होता है, जब भी किसी पार्टी के अकाउंट को क्रेडिट करना होता है, जैसे सेल्स इनवॉइस की क्या एंट्री करते हैं, सेल इनवॉइस की एंट्री करते हैं पार्टी अकाउंट डेबिट, फटाफट से बोलो अकाउंटेंट लोगो, टू सेल्स अकाउंट, यही करते हैं कि पार्टी के अकाउंट को डेबिट करते हैं जब भी हमने सेल करा। जब पार्टी से पेमेंट आ जाती है तो क्या करते हैं, बैंक अकाउंट डेबिट to party account करते हैं नहीं करते? पार्टी कहती है मुझे कुछ डिस्काउंट दो, तो हम कहते हैं चल कोई बात नहीं, चल कोई बात नहीं, discount account debit to party account, यही करते हैं या नहीं? बोलो। जब पार्टी से माल वापिस आ जाता है क्या करते हैं? Sales return account debit to party account, यही करते हैं या नहीं? तो इसका मतलब क्या है कि जब भी हम पार्टी के अकाउंट को क्रेडिट करना है, जब भी कभी पार्टी के अकाउंट को क्रेडिट करना है तो हम ये समझ लेते हैं कि क्रेडिट नोट इशू होगा, ये मान लेते हो या नहीं? लेकिन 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 अब इस चीज को समझ लो, GST में क्या कहता है कि क्रेडिट नोट जो इशू होगा वो सिर्फ और सिर्फ सेक्शन 34 के तरीके से होगा। अगर तुमने सेक्शन 34 के हिसाब से क्रेडिट नोट इशू करा तो वो GST का क्रेडिट नोट माना जाएगा, और अगर उसमें सेक्शन 34 फॉलो नहीं है, अगर उसमें सेक्शन 34 फॉलो नहीं है तो उसे हम बोलेंगे फाइनेंशियल क्रेडिट नोट। हम उसे क्या बोलेंगे? Financial credit note. और वो फाइनेंशियल क्रेडिट नोट ना तो जीएसटीआर वन का पार्ट बनेगा, ना जीएसटीआर थ्री बी का पार्ट बनेगा, ना GST एनुअल रिटर्न का पार्ट। तो पहली चीज आपको क्या समझनी है, एक तो पहले जो मैंने डेबिट नोट की तुम्हारे को परिभाषा बताई वो अपने दिमाग से हटा देनी है। दूसरा क्या बताया कि हर सिचुएशन में क्रेडिट नोट बनाओगे वो गलत है। क्रेडिट नोट तभी बनेगा जो सेक्शन 34 कहेगा। उसके अलावा अगर तुम कोई और क्रेडिट नोट बनाते हो जो सेक्शन 34 नहीं कहता है, आप उसे क्या बोलोगे? फाइनेंशियल क्रेडिट नोट, और वो पार्ट नहीं बनेगा GST की रिटर्न्स का। ठीक है, समझ आ गई ये कहानी? तो अब जरा समझ लो कि भाई सेक्शन 34 का क्रेडिट नोट कब बनता है। तो सेक्शन 34 का क्रेडिट नोट तीन केसों में बनता है। तो स्टार्ट होता है क्रेडिट एंड डेबिट नोट। तो जब क्रेडिट एंड डेबिट नोट होगा तो क्रेडिट नोट से शुरुआत होगी। कहता है where one or more tax invoice have been issued for supply of goods और सर्विस, कि भाई आपने सप्लाई करी गुड्स की या सर्विस की और आपने उसके अगेंस्ट इनवॉइस दिया, चाहे एक दिया या दस दिए, ठीक है ना, माल बेचते रहे, माल बेचते रहे, माल बेचते रहे, इनवॉइस देते रहे। लेकिन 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 एक दिन पता लगा माल बेचने वाले को, एक दिन माल बेचने वाले को पता लगा कि भाई साहब, कि भाई साहब माल तो सौ रुपए का था, माल तो पार्टी से सौ रुपए में तय हुआ था, लेकिन जल्दी अमीर बनने के लिए लड़के ने क्या करा, 120 रुपए के हिसाब से बिलिंग कर दी। और जब हिसाब किताब करने बैठे छह महीने बाद, नौ महीने बाद, जब हिसाब किताब करने बैठे मालिक लोग हिसाब किताब करने बैठे, उन्होंने कहा गुप्ता जी रेट तो सौ रुपए का तय हुआ था, तुम्हारे तो सारे बिल एक सौ बीस रुपए की है, तुम तो वैसे धोखा करो। मैंने कहा नहीं नहीं साहब, लड़का है, नई उम्र का लड़का है, प्रॉफिट बढ़ाने के लिए आपको भी सेल एक सौ बीस रुपए की कर दी। उन्होंने कहा सारे बिल चेंज करो। मैंने कहा यार बिल चेंज क्यों कराते हो, ई वे बिल बन गया, माल आ गया, बिल चेंज मत कराओ। ऐसा करता हूं मैं बीस रुपए का आपको credit note दे देता हूं। मैं ऐसा क्या करता हूं, बीस रुपए का जो आपसे एक्स्ट्रा लिए हैं मैं credit note इशू कर देता हूं, ठीक है। और उस credit note में मैं मेंशन करूंगा कि भाई गलती से प्राइस ज्यादा लग गया। तो उन्होंने कहा ये वाला जो credit note आप दोगे क्या सेक्शन थर्टी फोर में वैलिड है? मैंने कहा यस वैलिड है। मैंने कहा जब मैंने आपको एक सौ बीस रुपए का बिल दिया, आपके अकाउंटेंट ने उतने का आईटीसी ले लिया होगा? आंसर इज यस. अब मैं जब बीस रुपए का credit note दूंगा, मैं अपनी लाइबिलिटी कम करूंगा, तो अपने अकाउंटेंट को बोल देना वो आईटीसी रिवर्स कर दे। उसने कहा ठीक है कर देंगे। तो इन्होंने क्या बोला कि credit note कब कब दिया जाएगा, तो पहली कंडीशन बोली कि credit note तब इशू किया जाएगा जब पहले उसका ओरिजिनल इनवॉइस गया हुआ हो और उस ओरिजिनल इनवॉइस में गुड्स या सर्विस की जो टैक्सेबल वैल्यू है या जो टैक्स चार्ज है। ऐसा भी हो सकता है कि भाई मैंने अट्ठाईस परसेंट के रेट से आपको बिलिंग कर दी, लेकिन बाद में पता लगा यार इस आइटम पे तो टैक्स रेट जो था अट्ठाईस की जगह अट्ठारह था, तो उस वाले केस में भी मैं क्या इशू करूंगा, credit note, टैक्सेबल वैल्यू ठीक है, लेकिन जो मैंने टैक्स अमाउंट ज्यादा दे दिया तो मैं उसका credit note इशू करूंगा। तो credit note पहला किस केस में इशू होगा, जब आपने गलती से टैक्सेबल वैल्यू या जो टैक्स चार्ज है वो आपने ज्यादा लगा दिया, आपने जो टैक्सेबल वैल्यू या टैक्स रेट ज्यादा लगा दिया in respect of such supply. तो पहला केस लिख लो। तो हमेशा जब भी credit note इश्यू करो तो पहले ये चेक कर लेना क्या वो सेक्शन थर्टी फोर की कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं कर रहा। दूसरा केस, उन्होंने क्या बोला, where the goods supplied are return by the recipient. जब भी जो वो गुड्स है अगर रिटर्न कर दिए गए, किसने, रिसिपिएंट ने रिटर्न करे, और वेयर गुड्स और service both are supplied found to be deficient. तो ये तीन केस ऐसे, ये तीन केस ऐसे। पहला केस है ज्यादा लगा दिया चार्ज, दूसरा केस है, दूसरा केस है क्या कि भाई दूसरे केस में क्या है कि गुड्स रिटर्न है, तीसरे केस में क्या है, तीसरे केस में क्या है भाई साहब कि वो जो गुड्स और सर्विस थी वो डेफिशिएंट थी, मतलब भाई रेट तो हुआ था, ठीक है ना, रेट तो हुआ था अच्छी क्वालिटी के माल का, लेकिन तुमने घटिया क्वालिटी भेज दी। अब मैं या तो माल वापस लो नहीं तो रेट कम करके दो, मतलब तीन केस में ही credit note इश्यू होगा। अब कई लोग यहां पर गलती क्या करते हैं, माल भेज दिया माल भेज दिया, ई वे बिल बना दिया, ई वे बिल में गलती हो गई, ई वे बिल में कुछ गलती हो गई, कहते हैं ऐसा करते हैं credit note बना देते हैं। क्या करते हैं, credit note बना देते हैं, credit note बना के नलीफाई कर देते हैं। अरे जो तुम credit note बनाओगे क्या इस कंडीशन में है क्या? क्या इसमें लिखा हुआ है कि ये बिल गलत हो गया तो credit note बना दो? Answer is no. कई बार क्या होता है, माल भेज दिया, पार्टी कह रही मैं नहीं ले रही पुरानी डेट का बिल, मुझे तो करंट डेट का बिल दो। सर ऐसा करें credit note बना दे, एक पिछले वाले बिल का credit note बना देते हैं और नए वाले बिल का एक दूसरा इनवॉइस बना देंगे, वो credit note बना देता। क्या वो सेक्शन 34 से credit note है क्या? Answer is no. तो कभी भी जो तुमने credit note बनाकर अपनी लायबिलिटी को रिड्यूस करा है, सेक्शन 34 के अंदर अगर वो नहीं होगा तो डिपार्टमेंट उस credit note को वैलिड नहीं मानेगा। इसलिए जितनी भी सीमेंट इंडस्ट्रीज है, जितनी भी सीमेंट इंडस्ट्रीज है, जब वो माल बेचती हैं इनवॉइस बनाती है, और जब वो डिस्काउंट वगैरह देती हैं, कुछ भी करती हैं, तो वो credit note GST वाला नहीं बनाती, वो एक फाइनेंशियल credit note बनाती है। वो क्या करती है, एक फाइनेंशियल credit note बनाती है और अपनी लायबिलिटी को कम नहीं करती, क्योंकि लायबिलिटी कम करनी है सप्लायर को तो credit note सेक्शन 34 का ही बनना चाहिए। अगर वो सेक्शन 34 का credit note नहीं है तो आप सप्लायर अपनी लायबिलिटी रिड्यूस नहीं कर सकते। इसके अलावा जितने भी credit note बनाए ना तुमने आज तक अपने अकाउंट्स में चेक कर लेना, सब बेकार है, सब गलत है, क्योंकि ये तीन ही कंडीशन में credit note बनता है। अब इन तीन कंडीशन में credit note बनेगा, ठीक है ना जी, ठीक है ना, तो वो एक या एक से ज्यादा credit note बना सकता है, जो डिटेल्स हमने बताई थी credit note की उसमें डाल। क्लियर है या नहीं? अब वो जो credit note है वो हमारे को रिटर्न्स में दिखाना भी है। तो भाई जब आप टैक्स रेट 18% की जगह 28 लगा दिया था, इस केस में credit note कैसे बनेगा, प्लीज एक्सप्लेन विद एग्जांपल। भाई 18% का रेट था, ठीक है, 18% का रेट था, 28 लगा दिया, तो जब आप 10% का है, मान लो 1 लाख रुपए का बिल दिया था, 1 लाख रुपए के बिल पे, ठीक है ना, हमने 28,000 रुपए लगाए थे, अब उसने 28 का आईटीसी ले लिया था। अब इस वाले केस में, अब इस वाले केस में मेरे को 10,000 रुपए का credit note देना। तो जब मैं 10,000 रुपए का credit note दूंगा, जब मैं यहाँ पर 10,000 रुपए का credit note बनाऊंगा, ठीक है ना, दस, जब मैं यहाँ पर 10,000 रुपए का credit note बनाऊंगा, credit note इश्यू करूंगा, तो मैं सिंपल, मैं सिंपल, ठीक है ना, बेस वैल्यू जो होगी, जो मेरी बेस वैल्यू होगी, वहां पर चाहे मुझे 1 रुपया लिखना पड़े, या तो मैं बेस वैल्यू को एक रुपया लिखूंगा, तभी तो मैं टैक्स रेट कम कर रहा हूं ना भाई साहब। एक रुपए की बेस वैल्यू लिख के उस पर GST लगाऊंगा दस हजार का, और मैं वहां पर मेंशन करूंगा कि भाई ये मैंने credit note दिया है। ठीक है। अंशुल अग्रवाल जी, अंशुल अग्रवाल जी लो में यही चीज लिखी हुई है, ठीक है, कि भाई जहां पर टैक्सेबल वैल्यू और tax charge in that invoice is found to exceed the taxable value और टैक्स पेबल। तो आपने अट्ठाईस का कर दिया था तो दस हजार आपको, जब आप उस credit note को बनाओगे तो दस हजार आपको टैक्स अमाउंट में डालने पड़ेंगे। या तो जीरो वैल्यू करके डालो अगर ले रहा है तो, अगर जीरो वैल्यू करके नहीं ले रहा है तो आपको डालने ही पड़ेंगे, और कोई तरीका है नहीं। प्रैक्टिकल मैंने कभी नहीं बनाया, लेकिन थ्योरेटिकल ऐसे ही बनेगा कभी ऐसा हुआ तो। ठीक है। अब आगे क्या कहता है कि भाई जो भी आपने credit note बनाया है, जो भी आपने credit note इशू किया है, वो आप डिक्लेयर करोगे उस credit note को कब, in the return for the month during such credit note has been issue. कि जब भी आपने credit note बनाया, जब भी आपने credit note बनाया उसी मंथ की रिटर्न में दिखा देना। तो भाई फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस का जो credit note है बाईस तेईस में ही बना के खत्म करो। मैंने कहा भाई साहब मुझे तो पता ही नहीं बाईस तेईस में माल वापस भी आया। तो उसने कहा भाई देखो बाईस तेईस का credit note है ना, last to last, last to last October, इकतीस अक्टूबर तक बना देना। लास्ट टू लास्ट कब तक बना देना, इकतीस अक्टूबर तक। और इकतीस अक्टूबर तक बनाकर अक्टूबर की रिटर्न में दिखा देना, क्योंकि इसकी दिखाने की डेट क्या है, दिखाने की डेट क्या है, तीस नवंबर, और annual return whichever is annual return whichever is early. तो अब अगर कोई व्यक्ति सोचे मैं तीस नवंबर को credit note बना दूं, क्योंकि यहाँ पे तो तीस नवंबर लिखा है, फिर दिखाएगा कब, क्योंकि इसमें क्या लिखा है वह लॉ में कि दिखाना कब है। तो इसने दिखाने की डेट बताई है कि तुम उसे दिखा सकते हो तीस नवंबर तक। तो जब तीस नवंबर तक दिखाना है तो बनाना कब तक पड़ेगा, इकतीस अक्टूबर। तो नोट करके लिख लो भाई यहाँ पर कि credit note किसी भी फाइनेंशियल ईयर का उसी फाइनेंशियल ईयर में बना सकते हैं या अगले साल इकतीस अक्टूबर तक बना सकते हैं, तीस नवंबर मत लिखना, ठीक है ना। दिनेश जैन जी कह रहे सर पार्टी को तो अट्ठारह अट्ठाईस परसेंट की जगह अट्ठारह परसेंट ही मिलेगा। भाई इस वाले केस में बात कर रहे हो भाई, अगर तुमने गलती से अट्ठाईस लगा के भेज दिया, ठीक है ना, तो वो उसने तो अट्ठाईस क्लेम कर लिया होगा ना, तो बाद में फिर कम करोगे तो वो क्रेडिट आप अपनी लाइबिलिटी कम करोगे, वहां पे उसका आईटीसी कम हो जाएगा दिनेश जैन। तो क्लियर हो गया? बोलो बोलो। हाँ सर क्लियर है। अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट नोट और कर लो। अब क्या हुआ, मैं एक मोबाइल डीलर हूं, मैं लेट सपोज करो मैं एक मोबाइल डीलर हूं, मेरे पास दीपायन आया मोबाइल लेने, ठीक है ना, मेरी मोबाइल की शॉप थी और ये दीपायन आया। अब दीपायन आया माल लेने, जरा ध्यान से समझना इस चीज को।
मैंने कहा यार ये तो स्टूडेंट है, स्टूडेंट को रख के काट देता हूँ, स्टूडेंट है, स्टूडेंट को गुरु द्रोणाचार्य की तरह, जैसे गुरु द्रोणाचार्य ने एकलव्य का अंगूठा मांग लिया था, मैं भी गुरु द्रोणाचार्य बन जाता हूँ, दीपायन को एकलव्य बना देता हूँ। तो दस हजार रुपए का मोबाइल था जिसपे GST आना था अट्ठारह सौ रुपए। दीपायन कहने लगा सर मुझे आपकी दुकान से मोबाइल खरीदना, मैं आपका बड़ा फैन हूँ। मैंने कहा कोई बात नहीं, आज के बाद तुम मेरे फैन नहीं रहोगे। मैंने क्या करा, दस हजार रुपए का मोबाइल दीपायन को बीस हजार रुपए में बेच दिया। दीपायन को कितने में बेच दिया? बीस हजार रुपए। और इससे क्या बोला कि भाई छत्तीस सौ रुपए GST, तेईस हजार छह सौ का बिल बनाया, ठीक है ना। अब दीपायन का मूड खराब हो गया, दीपायन बेचारा अनरजिस्टर्ड है बी टू सी, दीपायन का मूड खराब हो गया। अब इसने मोबाइल ले लिया, कह रहा ओ सर मैं पर्स लाना भूल गया, सर मैं पर्स लाना भूल गया घर से, अभी थोड़ी देर में आके ले जा रहा हूँ। मैंने कहा नहीं नहीं तू मोबाइल ले जा, पैसे तो आ जाएंगे। मैंने कहा डबल प्रॉफिट हो रहा है। तो ये घर पे चला गया। और उसके बाद जब भी मैं इसका नंबर मिलाऊं तो नंबर पे ये लिखा हुआ है the number you have dialled is currently not available. मैंने कहा यार दीपायन ये तो बड़ा गड़बड़ कर दिया तुमने। कह रहा तुम इस शुरुआत तो तुमने ही करी थी, ठीक है ना। कह रहा चुपचाप चुपचाप अगर तुम्हें लेने हैं तो ग्यारह हजार आठ सौ रुपये ले लो। और इसने क्या करा, मेरे अकाउंट में ग्यारह हजार आठ सौ रुपये डाल दिए। इसने मेरे अकाउंट में क्या करा, ग्यारह हजार आठ सौ रुपये डाल दिए। कह रहा मेरे को सबके रेट पता है। अब मुद्दा क्या हुआ, अब मैंने कहा ये तो मेरा अट्ठारह सौ रुपये का नुकसान हो गया, GST तो ठीक है ना, GST तो क्या हुआ यार मेरा छत्तीस सौ चला गया। तो मैंने क्या चालाकी करी, मैंने सोचा एक credit note इशू कर देता। मैंने कहा कि मैं एक credit note इशू कर देता, कितने रुपए का, दस हजार रुपए प्लस में GST था। अभी हमने पढ़ा था ना कि गलती से टैक्स ज्यादा लग जाए या अमाउंट ज्यादा लग जाए किसी सप्लाई का, credit note इशू कर सकते हो। लेकिन इन्होंने कहा प्रोविजो डाल दिया इन्होंने, कह रहा भाई साहब आउटपुट टैक्स लायबिलिटी को रिड्यूस नहीं कर सकता सप्लायर। कब? If the incidence of tax and interest on such supply has been passed to any other person. कि अगर आपने अगर आपने किसी सामने वाले को पास ऑन कर दी ये चीज, सामने वाले को किसी को पास ऑन कर दी ये चीज, तब आप credit note इशू नहीं कर सकते, तब आप अपनी लायबिलिटी रिड्यूस नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो ये मुझे प्रूव करना पड़ेगा, ये मुझे प्रूव करना पड़ेगा कि भाई साहब मैंने ना दीपायन को ग्यारह हजार आठ सौ रुपए ही लिए हैं दीपायन से, इससे ज्यादा नहीं लिए। अगर मैं प्रूव नहीं कर पाता तो मैं credit note इशू करके अपनी लायबिलिटी रिड्यूस नहीं कर सकता। समझ आए? बोलो प्रोविजो समझ आया? बोलो समझ आया क्या प्रोविजो? बोलो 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 जल्दी, ठीक है। ये प्रोविजो बहुत लोगों को समझ नहीं आता, अगर तुम्हें समझ आ गया तो यू आर लकी कि सप्लायर अपनी लायबिलिटी रिड्यूस कर सकता है, लेकिन कब, लेकिन कब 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 कब, बोलो।
ठीक है, जब उसे उसने बर्डन पास ऑन ना करो। तो मतलब कि credit note आप जनरली, ठीक है ना, बी टू बी में तो बनाओ, बी टू सी के केस में अगर credit note बनाओगे तो आपको कभी भी बर्डन प्रूफ करना पड़ सकता है, आपको ये प्रूफ देना पड़ सकता है कि आपने दीपायन से ग्यारह आठ सौ ही लिए थे, इससे ज्यादा नहीं। क्लियर हुआ? बोलो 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 बोलो, क्लियर हुआ? जल्दी बोलो भाई, clear to all of you और नॉट? हाँ, अब ये ये मत कहना कि मेरे को पेमेंट इतनी ही मिली है, GST वाले कहेंगे पेमेंट से हमें कोई मतलब नहीं है। तुम ये बोलना गलती से ज्यादा बन गया था भाई साहब। हाँ, बैंक डिटेल हो सकती है, वो बात ठीक है, ठीक है, बट बहुत कस्टमर credit note इशू कर देते, कर मैंने कहा कर देते हैं, पिटाई होएगी किसी दिन, फिर मुझे ढूंढोगे कि कपिल जैन ने एक बार सेक्शन थर्टी फोर पढ़ाया था, हमने मानी नहीं उसकी बात। कब? तीन साल बाद, दो साल बाद, ठीक है ना। तुम पूछोगे, बोलोगे सेक्शन थर्टी फोर बताया था, बोला था तीन ही कंडीशन में credit note इशू करना, फालतू कंडीशन में credit note इशू करा, सबकी पिटाई होगी। समझ में आई? सबका रिडक्शन मना कर देगा। जीएसटीआर नाइन, जीएसटीआर नाइन जब पढ़ाता हूं ना, उसमें बताऊंगा तुम्हारे को कि credit note की डिटेल अब सेपरेट जाने लग गई, कि जितने credit note इशू होंगे वो चेक करेंगे सारे मंगाकर कि सेक्शन थर्टी फोर से हुए या नहीं हुए। और जिस दिन तुम्हारे credit note मंगा लिए ना, पिटाई होने वाली है तुम्हारी, क्योंकि तुमने थर्टी फोर के हिसाब से करे ही नहीं है उसे। समझ आई मेरी बात या नहीं? बोलो बोलो बोलो, क्लियर है? चलो, तो ये credit note बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसे बड़े ध्यान से करना। अब last debit note. Debit note क्या है? Debit note कब बनता है? Debit note भी सप्लायर बनाता है, Debit note भी सप्लायर बनाता है, Debit note कभी परचेजर नहीं बनाता। तो मैंने तुम्हें क्या बताया था कि परचेज रिटर्न के केस में कभी Debit note नहीं बनता, समझ में आई? तो Debit note भी सप्लायर बनाता है। सर सप्लायर Debit note कब बनाएगा? ठीक है ना, ठीक है ना, मेरा लड़का है, ठीक है ना, मैं कपिल जैन और ये मेरा लड़का, ठीक है ना। अब क्या हुआ, मेरा एक माल जाता था, मेरा एक माल जाता था गुप्ता जी को, जरा ध्यान से समझना, मेरा एक माल जाता था गुप्ता जी को, गुप्ता जी की लड़की से मेरे लड़के का कुछ अफेयर चल रहा था। अब ये जो लड़का है ये इंप्रेस कर रहा है किसे? अपने ससुर जी को, अपने ससुर जी को इंप्रेस कर रहा है। मेरा उनसे माल की डील हुई कि ये माल जाएगा सौ रुपए में, लेकिन मेरे लड़के ने अपने ससुर को इंप्रेस करने के लिए माल की बिलिंग कर दी अस्सी रुपए में।
माल की बिलिंग कर दी अस्सी रुपए में, मेरा नुकसान हुआ जा रहा है, ससुर जी का फायदा हुआ जा रहा है। मैं कह रहा हूँ बेटा कूल कूल कूल, ठीक है ना। वो कह रहा है मेरा डैडी फूल फूल फूल। मैंने कहा बेटा कर क्या रहा है? कह रहा पापा दहेज में ले लेंगे सब, अभी ससुर को इम्प्रेस करने दो, ठीक है, अभी ससुर को इम्प्रेस करने दो पापा। मैंने कहा देख बेटा, प्यार अपनी जगह, व्यापार अपनी जगह, ठीक है ना। उसने ससुर को इम्प्रेस कर दिया, ससुर मान गए शादी को। उसके बाद मैंने कहा गुप्ता जी साफ कर लो एक दिन। गुप्ता जी साफ करने बैठे, मैंने कहा तुमसे रेट तय हुआ था सौ रुपए, ठीक है ना, और गलती से बच्चा है नादान है, अस्सी रुपए में लगा दिया, तो ऐसा कर रहा हूं मैं बीस रुपए का ना डेबिट नोट दे रहा हूं। और गुप्ता जी कह रहे अरे समधी जी सब अपना ही तो है। मैंने कहा प्यार अपनी जगह, व्यापार अपनी जगह, ठीक है। अब मैंने क्या करा, बीस रुपए का क्या इशू कर दिया, डेबिट नोट। अच्छा, बेटे ने बिल इशू करा था 2017 में, चक्कर चलता रहा उसका, 2018 में ऐसे ही करता रहा, 2019 में करता रहा, 20 में, 21 में, पांच साल लग गए उसे अपने ससुर को मनाने में। मैं भी शांत होते हुए देखता रहा। जैसे ही शादी हुई बेटे की, ठीक है ना, सब चीज हो गई, फिर मैंने कहा मैं डेबिट नोट इशू कर रहा हूं पांच साल बाद। गुप्ता जी कह रहे हैं पांच साल बाद कर सकते हो? मैंने कहा हाँ, क्योंकि मैं तो GST में सेक्शन 34 पढ़ा। तो क्रेडिट नोट इशू करने की टाइम लिमिट है, लेकिन डेबिट नोट इशू करने की टाइम लिमिट नहीं है। तो डेबिट नोट व्यक्ति कभी भी इशू कर सकता है, क्योंकि डेबिट नोट को क्या बोला जाता है, डेबिट नोट को GST की परिभाषा में सप्लीमेंट्री इनवॉइस बोला जाता है। क्या बोला जाता है? Supplementary invoice. और गवर्नमेंट भी कह रही है मुझे अस्सी रुपए में पहले टैक्स आ गया, बीस रुपए पे बाद में टैक्स आ गया, तो डेबिट नोट पे टैक्स दे दो, बाद में वो आईटीसी ले लेगा, कोई दिक्कत ही नहीं। गवर्नमेंट को कोई दिक्कत है क्या? नहीं। तो डेबिट नोट किस लिए बना? ठीक है, ये गुप्ता जी और जैन साहब के बेटे की कहानी की वजह से ये डेबिट नोट का कंसेप्ट आया, ठीक है ना। तो डेबिट नोट का भी इशू होता है वेयर, वेयर, ठीक है ना, where one or more tax invoice have been issued for the supply of goods or service or both, taxable value of tax charge in tax invoice is found to be less, कि जहां पर टैक्सेबल वैल्यू या जो टैक्स चार्ज था वो कम था, ठीक है ना, in respect of subsidise the registered person who has supply goods or service shall issue the recipient, वो एक डेबिट नोट इशू कर सकता है, ठीक है ना। और डेबिट नोट इशू करने की कोई लिमिट नहीं है, जिस महीने में पता लग जाए, ठीक है ना, उसी महीने में इशू कर दो, ठीक है ना जी।
और जो टैक्स लाइबिलिटी है वो टैक्स लाइबिलिटी पे कर दो, ठीक है ना, विद इंटरेस्ट पे करनी पड़ेगी। कैसे पे करनी पड़ेगी भाई वो टैक्स लाइबिलिटी? विद इंटरेस्ट, क्योंकि भाई माल तो तुमने पहले सप्लाई करा, गवर्नमेंट को टैक्स बाद में दे रहे हो, तो Debit Note के केस में मेरे हिसाब से विद इंटरेस्ट आपको लाइबिलिटी पे करनी पड़ेगी। व्हाट इज द, हाँ जी इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा अतुल जी, मेरे हिसाब से इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा, क्योंकि उसका टाइम ऑफ सप्लाई तो पहले ही था, ठीक है ना, तो बाद में हुआ, तो इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा, ठीक है ना। तो टाइम लिमिट credit note की कहने मैंने क्या बताई विकास गोयल जी, इकतीस अक्टूबर तक इशू करना है, नवंबर तक की रिटर्न में दिखा सकते हो। अक्टूबर की जो रिटर्न नवंबर में फाइल कर रहे हो, ग्यारह तारीख तेरह तारीख को जीएसटीआर वन और बीस तारीख को बाईस तारीख को चौबीस तारीख को थ्री बी, जो भी है। गुड्स रिटर्न की कंडीशन में सप्लायर पहले Debit Note मांगता है, सप्लायर अनपढ़ है, उसे पता नहीं है, और वो जो Debit Note मांगता है वो अकाउंट्स वाला Debit Note मांगता है, GST वाला नहीं मांगता। त्रिलोकी यादव, वो जो Debit Note मांगता है वो अकाउंट्स वाला मांगता है कि तुम अपने हिसाब से बना के दे दो, लेकिन उसे दिखाना मत कहीं, समझ में? सर ई वे बिल गलत बन गया तो उस केस में कैसे करें, credit note तो बनेगा नहीं, बनेगा ही नहीं। ई वे बिल गलत बन गया कोई बात नहीं, गलत बन गया बन गया, लेटर लिख के दे दो डिपार्टमेंट में, गलत बन गया दूसरा बना दो, credit note मत बनाओ, पिटाई हो जाएगी किसी दिन, ठीक है। क्लियर हुआ? बोलो मजा आया Debit Note credit note में? बोलो मजा आया Debit Note credit note पढ़ने में? हाँ बोलो बोलो, ठीक है। देखो फिर अब कई बार अब मेरा बेटा नाराज हो जाता है, तुम पापा मेरा अफेयर चला देते हो अपने कंसेप्ट समझाने के लिए। मैंने कहा बेटा कोई बात नहीं, ठीक है, बनाई कंसेप्ट इसी वजह से, ठीक है ना। तो कई बार मुझे अपने बीवी बच्चों को सबको लाना पड़ता है क्लास में समझाने के लिए, लेकिन कंसेप्ट यही है Debit Note का, ठीक है। लड़के का टाका फिट था, कम कम पे बिलिंग करता रहा, बाद में पापा को पता लग गई, रिश्ता पक्का हो गया, तो फिर Debit Note दे दिया दस साल बाद, ठीक है। क्लियर है? सर बिल टू मंथ एक्स्ट्रा बन गया है जीएसटीआर वन में, जीएसटीआर वन में भी फाइल कर दिया भाई, बिल टू गलत बन गया है, जीएसटीआर वन में फाइल कर दिया, credit note मत बनाना, उस बिल को अमेंड करके एक रुपए का डाल दो, credit note नहीं बनवाता मैं, क्योंकि मुझे पता है credit note सेक्शन थर्टी फोर जो पढ़ लेगा उसी केस में credit note बनेगा, अदरवाइज नहीं बनेगा, ठीक है। बोलो बोलो बोलो, क्लियर है? चलो अगर ये क्लियर है तो ऐसा करते हैं, आज की क्लास को तो फिर यहीं ऑफ करते हैं, और मुझे ये बता दो बस अगली क्लास में सेक्शन थर्टी फाइव और थर्टी सिक्स कर लेंगे। तो सेक्शन थर्टी फाइव और थर्टी सिक्स एक घंटे का मसाला है, thirty five thirty six read with rules, read with rules एक से डेढ़ घंटे का मसाला है, अगर रूल्स तुम पढ़कर आ जाओगे तो। इसके बाद क्या शुरू करना है? सेक्शन थर्टी फाइव थर्टी सिक्स के बाद क्या शुरू करना है, जल्दी जल्दी बोलो।
सर फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस का एनुअल रिटर्न दस तारीख को फ्री में मिल रहा है तुम्हारे को। एनुअल रिटर्न दस तारीख की क्लास तुम्हारी फ्री है, तो वो क्लास दस तारीख की जो है बारह से तीन वाले में पेमेंट मत करना कोई भी, सबके लिए फ्री है, ठीक है। तो एनुअल रिटर्न वहां कराऊंगा, तीन घंटे का सेशन है। उस दिन संडे को दूसरी क्लास लेनी है तो ले लेना, अगर उस दिन संडे में रेस्ट मारना है तो रेस्ट मार लेना, नहीं तो मैं तो कहूंगा ले लेना क्योंकि तुम्हारा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। तो इसे एक्स्ट्रा क्लास में समझ लो, annual return will be done in extra class, ठीक है। सर फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस का डेबिट नोट अगर तीस अक्टूबर के बाद बनाते हैं तो उसका आईटीसी मिलेगा? नहीं मिलेगा, वो डेबिट नोट सेक्शन थर्टी फोर का होगा ही नहीं। अच्छा डेबिट नोट बनाते हैं, हाँ सप्लायर डेबिट नोट बनाएगा तो फिर तो मिलेगा ना, क्योंकि उसकी तो टाइम लिमिट है ही नहीं ना, ठीक है ना। कौन सा व्हाट्सअप नंबर है? व्हाट्सअप नंबर ग्रुप में डाल देना ना यार, छोटी मोटी क्वेरी होगी तो तुम लोग ही बता देते हो। चलो ठीक है, क्लास को वाइंड अप कर रहे हैं। आगे की क्लास का शेड्यूल मैंने तुम्हें दे दिया, समझ आ गया? चलो ओके, टाटा बाय बाय।